इसनी फल तो चाइनीज लोग खा रहे हैं जो मिठाई से मिठे होते हैं बाई अपनी इंडिया में नागपूर के संत्रे पुरे भारत में फेमस है लेकिन वही चाइना में ऐसे भी संत्रे पाए जाते हैं जिसमें आप एक ही संत्रे से एक गिलास जूस का भर सकते हैं पुर्वाके इस जूस के सामने सर्वत भी फेल हो जाता है इंडिया के घरों की सब्जियों में कहीना की कठल तो जुरूर पाया जाता है लेकिन चाइना माल इस चीज में भी अलग वेराइटी निकाल देता है जो एकदम सेम कठल जैसा लगता है लेकिन अंदर से फल जैसा निकलता है जिसे डूरियन फ्रूट भी कहता है भाई मैंने आम की काफी सारी वेराइटी खाई है लेकिन चाइना जैसा आम मुझे आज तक नहीं देखने को मिला वहीं चाइना के आम ऐसे होता है जिनमें गुटली नहीं निकलती है और खाने में भी लजीज लगते हैं मतलब गजब या ऐसे फल जो सिर्फ चाइना में ही मिल सकते है इस फ्रूट को पहले बार देखने पर ये फ्रूट पत्थर बेल की तरह लगता है जिसमें से एक है चाइनीज गन्ना जो चाइनीज लोगों की तरह बहुत ही सोफ्ट होता है इस गन्ने को आप बड़ी असानी से अपने हाथ से छील सकते हैं और मस तरीके से खा सकते है जहां पूरी दुनिया रेड अपल खाने में में मस्त है वही चाइना में ब्लैक डामेंड अपल खाया जाता है जिसे कीमत भी हर किसी की जेब खाली कर सकती है जो आम अपल के मुकाबले काफी ज़्यादा मेठी होती है कुछ ऐसी चीजे जो देखने में तो वह चोटी लगती है लेकिन असल जिन्दके में वे काफी बड़ी होती है एक आम पमकिन का वज़न 5-10 किलो होता है लेकिन ये देखो ये है दुनिया का आप तक का सबसे बड़ा पमकिन जिसका वज़न 1226 किलो गराम है जो 15 आदमी के बराबर है जिस पर आदमी आराम से बैट सकता है लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनने लोगों से उमच्वा बैटना पसंद होता है तो ये देखो दुनिया की सबसे बड़ी चेयर जिस पर आदमी बैट कर वहाँ से हाथ हिला सकता है नमबर त्री भाई कार तो सभी को पसंद होती है लेकिन वो कितनी बड़ी हो सकते हैं वो सायद आप भी नहीं जानते तो ये है जाइंट हैमर जो इतनी बड़ी गाड़ी है कि इसमें 12 फोर्टिनल समा सकते हैं और ये नॉर्मल गाड़ी की तरह चल भी सकती है